जो लोग ज्यादातर ट्रेन से यात्रा करते हैं उन लोगों के लिए एक बेहद अच्छी खबर है। भारत में अब जल्द ही आपको Vande Bharat AC sleeper train पटरियों पर दौड़ती नजर आएंगी। भारतीय रेलवे ने साल 2019 में वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन शुरू की थी, लेकिन वो सिर्फ चेयर कार थी। लेकिन अब लंबी दूरी के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस लॉन्च की जा रही है। नई वंदे भारत स्लीपर ट्रेन में लोगों को बहुत सारी सुविधाएं मिलेंगी। कई लोगों के मन में अब ये सवाल भी आ रहा है कि Vande Bharat express chair car train या फिर वंदे भारत स्लीपर ट्रेन, किसमें ज्यादा लोगों को ज्यादा फैसिलिटी मिलेगी। ऐसे में जाहिर सी बात है कि आपके मन में सवाल उठेगा कि दोनों ट्रेनों में से कौन सी ट्रेन बेहतर है। वंदे भारत स्लीपर ट्रेन पूरी तरीके से स्वदेशी ट्रेन है। इसमें यात्रियों को सामान्य ट्रेनों के मुकाबले बहुत ज्यादा फैसिलिटी दी जाएंगी। यात्रियों को वंदे भारत स्लीपर ट्रेन में गर्म पानी का शावर लेने की सुविधा मिलेगी। हालांकि ये सुविधा फर्स्ट एसी कोच में सफर करने वाले मुसाफिरों को मिलेगी। इसके साथ ही यूएसबी चार्जिंग का ऑप्शन मिलेगा, विजुअल इंफॉर्मेशन प्रणाली मिलेगी। भारत में फिलहाल कुल 50 वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनें चलाई जा रही हैं। वंदे भारत एक्सप्रेस भारत की सबसे तेज रफ्तार ट्रेन है। इसमें यात्रियों को बहुत सारी सुविधाएं मिलती हैं। वंदे भारत ट्रेन की सीटें ऑटोमेटिक मूवेबल होती हैं। ट्रेन के सभी गेट ऑटोमेटिकली खुलते हैं और बंद भी हो जाते हैं। ट्रेन में जीपीएस सिस्टम मौजूद है। इसके साथ ही फायर सेंसर भी होता है। ट्रेन में आपको वाईफाई की सुविधा दी जाती है, तो वहीं खाने पीने का सामान रखने के लिए आपको डीप फ्रीजर भी मिलता है। इसमें सभी यात्रियों को अपनी सीट पर एक चार्जिंग पॉइंट दिया जाता है, तो वहीं 32 इंच का एक टीवी भी सामने लगा होता है। साथ में ऑन बोर्ड इंफोटेनमेंट सिस्टम भी होता है, जिसमें आप कोई मूवी या पसंदीदा गाना चला सकते हैं। सामान रखने के लिए ट्रेन में मॉड्यूलर रैक दी जाती है। स्लीपर वंदे भारत के फीचर्स के बारे में बताते हुए रेल मंत्री ने क्या कुछ कहा, आपको सुनवाते हैं।
ध्यान रख के बहुत केयर के साथ कई सारे safety features, passenger amenities, staff के लिए सुविधा, इन सबको ध्यान में रखते हुए वंदे चेयर कार, वंदे स्लीपर, वंदे मेट्रो और अमृत भारत, इस तरह की चार ट्रेन्स का जो कॉन्फ़िगरेशन है, इसमें modern technology, safety, loco pilots के लिए स्पेशल फैसिलिटीज़, जो सर्व करने वाले स्टाफ हैं, जो लिनन देते हैं या फिर जो फूड सर्व करते हैं, उन सब के लिए स्पेशल फैसिलिटीज़, ये सब ध्यान में रखते हुए नई डिज़ाइन के साथ चारों की चारों ट्रेन कॉन्फ़िगरेशंस बने हैं। और साथ ही साथ ये मिडिल क्लास की सवारी है, इसलिए अफोर्डेबल फेयर रखा जाएगा, राजधानी के साथ इसको बेंचमार्क करके रखा जाएगा। और ये ओवरनाइट जर्नी के लिए रहेगी, यानी करीब 800 से लेके 1200 किलोमीटर की जो जर्नी है, यानी रात को 10 बजे 9 बजे के आसपास आप इसमें चढ़ें और अगले दिन सुबह कंफर्टेबली उतर जाएं, इस तरह की ये चीज़ें इसमें ध्यान रखा गया है। कई सारे सेफ्टी फीचर्स हैं, डिज़ाइन में कई चीज़ों के इनोवेशन किए गए हैं। जैसे आपने देखा होगा पुराने टाइम में चेन होती थी, उस चेन की जगह अब ये इस तरह का एक मच मोर सिक्योर मैकेनिज़्म लाया गया है, जिससे कि जिससे कि बर्थ की सिक्योरिंग, फास्टनिंग वगैरह बेटर हो। टॉयलेट्स में भी स्पेशल ध्यान रखा गया डिज़ाइन के डिज़ाइन में। और लोको कैब आपने देखी होगी, ड्राइवर्स की फैसिलिटी। मेंटेनेंस स्टाफ के लिए अलग से कैबिन बनाया गया है, जिससे कि वो लोग आराम से रेस्ट कर सके। और एयर कंडीशनिंग, अंदर ऑक्सीजन का लेवल, हर तरह की चीज़ों पे बहुत विशेष ध्यान रखा गया और हर वर्जन में इम्प्रूवमेंट करते जाते हैं। अब इसका टेस्टिंग होगा, करीब डेढ़ से दो महीने टेस्टिंग चलेगी और करीब तीन महीने के बाद में ये सर्विस में आएगी।
हाँ, सिक्योरिटी फीचर का खास तौर पर सब ध्यान रखा गया है।
कई जगह, हर जगह सेफ्टी फीचर्स लाएं, इसमें कवच प्री फिटेड है, प्लस जो कपलर्स की टेक्नोलॉजी वो और नई टेक्नोलॉजी लाएं। एक इम्प्रूवमेंट हुआ था वंदे स्लीपर में, वंदे चेयर कार में, और उसके बाद में नेक्स्ट इम्प्रूवमेंट हुआ अमृत भारत के कपलर्स में। जो अमृत भारत में कपलर्स लगे वो कि वो कपलर्स इसमें लगाए गए हैं। कपलर्स यानी दो कोच को जोड़ने वाला हिस्सा। आ, कई तरह के और एंटी क्लाइंबिंग फीचर्स हैं जो इसमें लाए गए हैं। और इसका अगर आप कंस्ट्रक्शन का मेथडोलॉजी देखोगे तो आप इसकी कंस्ट्रक्शन की मेथडोलॉजी में भी बहुत चेंजेस लाए गए हैं। इसमें ऑस्टेंटिक स्टील का प्रयोग किया गया है कंस्ट्रक्शन में इसके, आ, उससे इसका वेट कम होता है और स्ट्रेंथ बढ़ती है। फिर इसका कंप्लीट कार बॉडी का जो डिज़ाइन है, आप अगर ऊपर देखो तो कार बॉडी का जो डिज़ाइन है उसमें बहुत फोकस किया गया है किस तरह से वेट का बैलेंस हो, किस तरह से इसका गाड़ी की स्टेबिलिटी हो। और जो बोगी होती है यानी व्हील से व्हील और ट्रैक के बीच में जो पोर्शन है, मैकेनिकल पोर्शन है, वो सारा बोगी की डिज़ाइन में भी बहुत विशेष ध्यान रखा गया, जिससे कि वाइब्रेशंस और नॉइज़ लेवल ट्रेन के अंदर बहुत कम होगा। यानी एक तरीके से अगर आप इस ट्रेन को कंपेयर करोगे वर्ल्ड के बेस्ट ट्रेन्स के साथ तो उस बेंचमार्क।